मंगलवार को Supreme Court ने कांग्रेस नेता हार्दिक पटेल को बड़ी राहत दे दी है। पाटीदार आंदोलन मामले में गुजरात हाई कोर्ट की ओर से दो साल की सजा पर फिलहाल रोक लगा दी है। सर्वोच्च अदालत ने कहा कि जब तक सुनवाई पूरी नहीं हो जाती, तब तक हाईकोर्ट के फैसले प्रभावी नहीं माने जाएँगे। यानी गुजरात हाईकोर्ट की ओर से दो साल की सजा निलंबित रहेगी। देश की सबसे बड़ी अदालत ने गुजरात में पाटीदार आरक्षण आंदोलन के दौरान हुए दंगों और आगजनी के मामलों में कांग्रेस नेता हार्दिक पटेल की सजा पर रोक लगा दी है। शीर्ष अदालत ने कहा कि याचिकाकर्ता की अपील पर अंतिम फैसला होने तक इस मामले में कोई सजा नहीं होगी। शीर्ष अदालत ने हाई कोर्ट को भी ये सलाह देते हुए कहा कि मामला Supreme Court में है, इसीलिए दोषी सिद्ध होने तक आपको सजा पर रोक लगानी चाहिए। दरअसल पाटीदार अनामत आंदोलन समिति ने हार्दिक पटेल के नेतृत्व वाली आरक्षण की मांग को लेकर अहमदाबाद में बड़े पैमाने पर एक रैली की थी। पुलिस ने दावा किया था कि इस आयोजन के लिए आवश्यक अनुमति नहीं ली गई थी। इस मामले में लोगों के गैरकानूनी ढंग से एकत्र होने के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई थी। इस मामले में गुजरात हाईकोर्ट ने हार्दिक पटेल को दो साल की सजा सुनाई थी। गुजरात हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ हार्दिक पटेल ने Supreme Court में अपील की थी। Supreme Court ने हार्दिक पटेल के वकील मनिंदर सिंह ने कहा कि चुनाव लड़ने से रोकना अधिकारों का हनन है। हार्दिक 2019 में एक बार चुनाव लड़ने का मौका गंवा चुके हैं। उनका अपराध कोई सीरियस किलर जैसा नहीं है। गुजरात पुलिस ने अपनी शक्ति का गलत इस्तेमाल किया है। वकील ने नवजोत सिंह सिद्धू के केस का हवाला देते हुए कहा कि Supreme Court ने कहा था कि दोषी सिद्ध याचिका पर सुनवाई के दौरान कोर्ट को ये देखना चाहिए कि इसका व्यक्ति पर क्या प्रभाव होगा और उसे बरकरार रखा गया तो उसे कभी न पूरा होने वाला नुकसान तो नहीं होगा। इस फैसले में कहा गया था कि ऐसे मामले में मौजूद सबूतों पर भी गौर किया जाना चाहिए। हार्दिक पटेल के खिलाफ केस में कोई सीधा सबूत नहीं है। साल 2015 में पाटीदार आरक्षण आंदोलन के दौरान उपद्रव के मामले में 29 मार्च 2019 को गुजरात हाई कोर्ट से हार्दिक पटेल को बड़ा झटका लगा था। गुजरात हाईकोर्ट ने हार्दिक पटेल की याचिका को खारिज कर दिया था, जिसमें मेहसाणा में 2015 के उपद्रव के मामले में उनकी दोषसिद्धि को निलंबित करने की अपील की गई थी। दंगा भड़काने के आरोप में साल 2018 में निचली कोर्ट ने पाटीदार नेता हार्दिक पटेल को दोषी ठहराते हुए उन्हें दो साल की सजा सुनाई थी।